Hello dear students, welcome back to organized knowledge channel. आज की इस वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे worksheet number 75 for class 10th। विज्ञान की बच्चों ये worksheet है जो आपके लिए ट्वेंटियथ जनवरी 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की worksheet में हम रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, इसी जो हमारा चैप्टर है फर्स्ट, उसी को हम रिवाइज करेंगे आगे। और अभी तक अगर बेटा आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आप बच्चों को हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले क्या है, द्विविस्थापन अभिक्रिया क्या होती है। द्विविस्थापन अभिक्रिया, इस अभिक्रिया में उत्पादों का निर्माण दो यौगिकों के बीच आयनों का आदान प्रदान उससे होता है। तो इस अभिक्रिया में क्या होता है, द्वि का मतलब क्या होता है, दो, यानी इसमें आयनों का दो आयनों के बीच जो है आदान प्रदान होता है। उदाहरण दिया गया है सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड। तो देखिए सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड, इसके अंदर क्या होगा, बेरियम जो है वो सल्फेट के साथ चला जाएगा और सोडियम क्लोरीन के साथ हो जाएगा। तो क्या बनेगा, ये बनेगा बेरियम सल्फेट और NaCl यानी सोडियम क्लोराइड बन जाएगा। अब जो ये बेरियम सल्फेट बनता है ये जो है सफेद सफेद अविलेय अवक्षेप इसका निर्माण होता है। और इस अभिक्रिया को हम क्या कहते हैं, इसमें अवक्षेप बनते हैं तो इस अभिक्रिया को हम अवक्षेपण अभिक्रिया भी कहते हैं। नेक्स्ट देखिए उपचयन एवं अपचयन क्या होता है, जिसको हम रेडॉक्स अभिक्रियाएं भी कहते हैं। यानी ऐसी अभिक्रिया जिसके अंदर एक अभिकारक में, अभिकर्मक में या अभिकारक में ऑक्सीजन की वृद्धि होती है या हाइड्रोजन निकलती है, हाइड्रोजन का ह्रास होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम उपचयन कहते हैं। और दूसरा देखिए अपचयन क्या होगा, एक अभिकर्मक में हाइड्रोजन की वृद्धि या ऑक्सीजन का ह्रास होना क्या कहलाता है, वो अपचयन कहलाता है। ठीक है, तो सो जिस अभिक्रिया में उपचयन तथा अपचयन दोनों हो रहे हों उसे हम रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। जैसे कार्बन, ये देखिए कॉपर ऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन का एग्जाम्पल है, इसके अंदर क्या होगा, कॉपर प्लस पानी जो है वो बन जाता है। अब इस अभिक्रिया में उपचयन भी हो रहा है और अपचयन भी हो रहा है। कॉपर ऑक्साइड किसमें बदल रहा है, कॉपर में, यानी ऑक्सीजन निकल रही है और हाइड्रोजन के साथ पानी जो है ऑक्सीजन मिल रही है, तो यानी इसमें उपचयन भी हो रहा है। तो इसके अंदर उपचयन भी है और अपचयन भी है, इसलिए ये अभिक्रिया उपचयन अपचयन अभिक्रिया या रेडॉक्स अभिक्रिया कहलाती है। उसके बाद देखिए यहाँ पर दो कथन दिए जाते हैं, एक अभिकथन ए और एक अन्य कारण आर है। इन प्रश्नों के सही उत्तर का चयन कोड ए, बी, सी और डी से नीचे दिए गए अनुसार करिए। अब देखिए आपको यहाँ पर ए दिया गया है, ए और आर दोनों सत्य हैं और आर जो है वो अभिकथन की सही व्याख्या है। ए बी क्या दिया गया है, ए और आर दोनों सत्य हैं किंतु आर अभिकथन की सही व्याख्या नहीं है। सी दिया गया है ए सत्य है किंतु आर असत्य है। डी दिया गया है ए असत्य है किंतु आर जो है वो सत्य है। अभिकथन क्या है, अभिकथन क्या है? एक अभिक्रिया में यदि एक अभिकारक उपचयित होता है तो दूसरा अभिकारक अपचयित होगा। तो अगर दो अभिकारक हैं तो उसमें होगा ऐसा कि एक उपचयित होगा तो दूसरा अपचयित होगा, जैसे कि हमने अभी इस एग्जाम्पल में पढ़ा। कारण क्या दिया गया है कि एक रेडॉक्स अभिक्रिया में उपचयन तथा अपचयन दोनों अभिक्रियाएं होती हैं। तो अब इसमें आपको बताना है कि इनमें देखिए इस तरह से आपको इसका आंसर यहाँ से आप दे सकते हो। और ये क्वेश्चन आपकी बात जो है लास्ट ईयर से आपके जो पेपर है उसमें इंक्लूड किए गए हैं। सो इसमें ए और आर दोनों सत्य हैं और जो कारण है वो अभिकथन की सही व्याख्या यहाँ पर कर रहा है, इसलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए अभिकथन दिया गया है, दहन एक उपचयन प्रक्रिया है। तो दहन में ऑक्सीजन, दहन किसके किससे होता है? दहन तब होता है जब उसमें ऑक्सीजन जुड़ रही होगी, ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही दहन होता है। तो अभिकथन जो है वो बिल्कुल ठीक है कि दहन एक उपचयन अभिक्रिया है। कारण क्या है? दहन में ऑक्सीजन का संयोग होता है, तो दहन के अंदर ऑक्सीजन का संयोग होता है। तो अभिकथन भी सही है और उसका कारण भी सही है और व्याख्या भी सही है, तो इसका भी आंसर ए आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, आओ अब अभ्यास करें। फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, उन अभिकारकों को पहचानिए जो उपचयित तथा अपचयित हो रहे हैं। तो इसमें देखिए उपचयन किसमें हो रहा है? उपचयन का मतलब क्या है यहाँ पर कि जिसके अंदर जो ऑक्सीजन है वो उसमें जुड़ रही है, ठीक है, तो वो जो क्या हो जाएगा वो उसका उपचयन होगा। सो यहाँ पर हाइड्रोजन है और यहाँ पर वाटर एच टू ओ होएगा, ठीक है। हाइड्रोजन से क्या बन रहा है? वाटर बन रहा है। तो अभिकारक जो है हाइड्रोजन वो क्या हो रहा है यहाँ पे? उपचयन। तो आप लिख लेंगे उपचयन जो है, उपचयन किस किस में हो रहा है? हाइड्रोजन के अंदर उपचयन हो रहा है। यहाँ पर दूसरे उदाहरण में कार्बन में उपचयन हो रहा है क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड बन रहा है। अगर हम अपचयन की बात करेंगे तो अपचयन किस किस में हो रहा है? यहाँ पे कॉपर ऑक्साइड से ऑक्सीजन निकल रही है, ठीक है, ये देखिए कॉपर बन रहा है और यहाँ से जिंक ऑक्साइड से जिंक बन रहा है, तो साथ साथ जिंक ऑक्साइड में भी क्या हो रहा है? अपचयन हो रहा है। तो यही आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टू, जब सोडियम सल्फेट तथा बेरियम क्लोराइड के जलीय विलयनों को आपस में मिलाया जाता है तो वह कैसा बनता है? तो sodium sulphate Na2SO4, barium chloride BaCl2, इनको मिलाया गया तो क्या बनता है? BaSO4 बनता है और सोडियम क्लोराइड जो है वो निकल जाता है, ठीक है। अब ये जो बेरियम सल्फेट बना ये जो है सफेद सफेद अवक्षेप बनाता है, तो ख जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट करेंगे प्रश्न तीन, जब पोटाशियम आयोडाइड के विलयन को लेड नाइट्रेट के विलयन के साथ परखनली में डाला जाता है तो अवक्षेप बनते हैं, तो अवक्षेपित यौगिक का नाम लिखिए। तो सबसे पहले हम अभिक्रिया लिखेंगे, पोटाशियम आयोडाइड के आई, ठीक है, और किसके साथ मिलाया गया? Lead nitrate P B N O three two. बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है बच्चों ये P B N O three two. अब इसमें देखिए क्या बनेगा, यहाँ पर बनेगा P B I two, lead iodide बनेगा और के एन ओ थ्री जो है वो निकल जाएगा, ठीक है।
के एन ओ थ्री यहाँ पे निकल जाएगा। जब अभिक्रिया को संतुलित करोगे तो संतुलित करोगे तो इसके सामने दो लगा दोगे और इसके सामने भी दो लगा दोगे। अब इसमें दिया गया है अवक्षेपित यौगिक का नाम लिखिए। तो ये जो यौगिक है आपका, ये अवक्षेपित यौगिक है और इसका नाम क्या है? इसका नाम है लेड आयोडाइड। क्या नाम है इसका? इसका नाम है आपका लेड आयोडाइड। ठीक है, उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है अवक्षेप का रंग बताइए। अवक्षेप का रंग कैसा होगा? तो जो ये अवक्षेप है इसका रंग होता है पीला। कैसा रंग हो जाएगा? इसका रंग हो जाएगा पीला। नेक्स्ट देखिए, निम्न अभिक्रिया में आपको ये अभिक्रिया दी गई है, आपको उपचयित और अपचयित पदार्थों के नाम लिखने हैं। अभिक्रिया दी गई है आपको एम एन ओ टू, इसके साथ एल्यूमिनियम जुड़ गया और क्या बना? मैग्नीज और A L two O three, aluminium oxide. अब अगर यहाँ पर देखें तो उपचयित और अपचयित पदार्थों के नाम लिखने हैं। सो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एम एन ओ टू से क्या बन रहा है? एम एन बन रहा है। ठीक है, तो इसमें क्या हो गया? ये अपचयित हो गया। तो यहाँ पर आप लिख देंगे उपचयित, यहाँ पे कौन सा हुआ? एल्यूमिनियम। उपचयित एल्यूमिनियम हुआ क्योंकि एल्यूमिनियम में ऑक्सीजन जुड़ गई। और अपचयन किसमें हुआ है? अपचयन हुआ है मैग्नीज डाइऑक्साइड में। ठीक है, एम एन ओ टू में। तो ये जो है आपका इसका सही आंसर हो जाएगा, उपचयित पदार्थ एल्यूमिनियम, अपचयित पदार्थ एम एन ओ टू। सो ये थी बच्चों आपकी आज की साइंस की worksheet. आई होप बेटा आपको worksheet क्लियर है और आई होप आपको ये चैप्टर भी क्लियर है, क्योंकि ये चैप्टर काफ़ी इजी चैप्टर है और इसमें जो ये रिएक्शन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इनकी आप लिख कर जरूर से प्रैक्टिस किया कीजिए, तभी आपको ये चीज़ें क्लियर होंगी। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। And thanks for watching, have a nice day.